हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 कैसे इंस्टॉल करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। Windows 11 24 को लॉन्च होने वाला था, लेकिन उससे पहले ही Windows 11 का आईएसओ फाइल लीक कर दिया गया है। जो आईएसओ फाइल लीक हुआ है वो आईएसओ फाइल मैं यहाँ पे डाउनलोड करके रखा हूँ। इस आईएसओ फाइल को मैं आपको बूटेबल बना के दिखाता हूँ। बूटेबल बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूँ, रिफ्यूज। इसी से मैं पेन ड्राइव को बूटेबल बनाऊंगा। मैं क्या किया हूँ, इसके अंदर पेन ड्राइव कनेक्ट कर लिया हूँ। पेन ड्राइव कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रिफ्यूजी ओपन कर लेना है। रिफ्यूजी ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे बूट सिलेक्शन में डिस्क आईएसओ इमेज ही रहने देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेलेक्ट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, उस आईएसओ फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मेरे केस में डेस्कटॉप पे आईएसओ फाइल है, इसलिए मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे आईएसओ फाइल सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आईएसओ फाइल ऐड हो जाएगा और बाकी ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। इसके नीचे देखेंगे यहाँ पे आपको कोई चेंजेस नहीं करना है। यहाँ पे पार्टिकल सेमी में यहाँ पे आप क्लिक करके यदि आप जीपीटी मोड में करना चाहते हो तो जीपीटी मोड सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अपने केस में एमबीआर मोड में करूंगा, इसीलिए मैं यहाँ पे एमबीआर सेलेक्ट कर रहा हूँ। यदि आप जीपीटी मोड में करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप जीपीटी मोड में सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं करना है। इसके बाद यदि आप यहाँ पे रीनेम करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप रीनेम कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से नाम डाल दीजिएगा, जो भी आप नाम रखना चाहते हैं। उसके बाद कोई चेंजेस नहीं करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से वार्निंग देगा। वार्निंग ये है कि आपके पेन ड्राइव के अंदर कोई भी इंपॉर्टेंट डाटा होगा उसको आप बैकअप लेके रख लीजिए, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे आप ओके करेंगे तो आपके पेन ड्राइव के अंदर जितना भी डाटा होगा सारा फॉर्मेट हो जाएगा। तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करते हैं यहाँ पे बूटेबल बनना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा। चलिए मैं यहाँ पे मैं कुछ सेकंड वेट करता हूँ। जब 100% कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। जब 100% कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे रेडी लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आपको क्या करना है, इस पेन ड्राइव को उस सिस्टम या लैपटॉप के अंदर कनेक्ट कर देना है जिसके अंदर आप Windows 11 install करना चाहते हैं। चलिए मैं अपने केस में इस पेन ड्राइव को कनेक्ट कर देता हूँ। बूटेबल पेन ड्राइव कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को स्टार्ट कर लेना है। स्टार्ट होने के बाद जैसे ही फर्स्ट स्क्रीन आता है तो आपको F12 या F8 press करके बूट मेन्यू में आ जाना है। हर एक कंपनी का अलग अलग होता है बूट मेनू में आने का की। जैसे गीगाबाइट में आप F12 से प्रेस करके बूट मेनू में आ सकते हैं। आसूस में आप F8 से प्रेस करके आप बूट मेनू में आ सकते हैं। इस तरह से अलग अलग कंपनी का अलग अलग हो सकता है, उसके हिसाब से आप सर्च कर लीजिएगा बूट मेनू में कैसे आते हैं। बूट मेनू में आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेगा, एक नॉर्मल एक यूएफआई। तो आपको क्या करना है, यूईएफआई ही सिलेक्ट करना है, आपको नॉर्मल नहीं सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं यूईएफआई सेलेक्ट करता हूँ, इसके बाद इंटर कर देता हूँ। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे यहीं रहने दीजिएगा। टाइम एंड करंट फॉर्मेट आप यहाँ से चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे इंडिया से हूँ इसीलिए मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करूँगा। यदि आप किसी और कंट्री से होंगे तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। तो यहाँ पे अभी आपको कुछ सेकंड वेट करना पड़ेगा। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके पास की है तो यहाँ पे आप की डाल लीजिएगा, यदि की नहीं है तो भी घबराने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, I don't have product key, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा। यदि आप होम करना चाहते हैं तो होम सेलेक्ट कर लीजिएगा, प्रो करना है तो प्रो कर सकते हैं, एजुकेशन करना है तो एजुकेशन कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा होता है विंडो 11 प्रो 64 बिट, ये सबसे बेस्ट है। इसी को आप हमेशा इंस्टॉल कीजिएगा, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाद में यदि 86 बिट आएगा तो 86 बिट में भी यही सेम प्रोसेस होगा उसको इंस्टॉल करने के लिए। चलिए मैं यहाँ पे विंडो 11 प्रो सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो आ जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, आपके सिस्टम के अंदर जितना भी हार्ड डिस्क होगा यहाँ पे आपको दिखाई दे देगा। तो यहाँ पे आप ध्यान से सेलेक्ट कीजिएगा। यदि आप गलत हार्ड डिस्क को सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे तो उसके अंदर जितना डाटा होगा सारा डिलीट हो जाएगा। तो आप एक चीज आप कोशिश कीजिएगा, इंस्टॉलेशन से पहले जिस हार्ड डिस्क के अंदर आपको इंस्टॉल करना है केवल वही कनेक्ट करके रखिएगा, बाकी को आप रिमूव कर दीजिएगा, जिससे कंफ्यूजन नहीं होगा और आपका डाटा भी सेफ रहेगा। जैसे अभी मैं अपने केस में एक ही हार्ड डिस्क कनेक्ट करके रखा हूँ। यदि आपके केस में एक से ज्यादा हार्ड डिस्क होगा तो यहाँ पे एक से ज्यादा हार्ड डिस्क दिखाएगा। मेरे केस में यहाँ पे दो पार्टीशन था, एक सी था एक डी था। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ। इस तरह से मैं यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ। इसको भी सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, यहाँ पे डिलीट कर देना है, ओके कर देना है, ये भी डिलीट हो जाएगा। इसको भी यहाँ से डिलीट कर देना है, ओके कर देना है, ये डिलीट हो गया। अभी हमारा बचा डी। मेरे केस में डी ड्राइव के अंदर डाटा नहीं है, इसलिए मैं क्या करूँ, इसको भी यहाँ से डिलीट कर देता हूँ।
इस तरह से मैं क्या किया, सारा हार्ड डिस्क को डिलीट कर दिया। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे न्यू पे क्लिक कर रहे हैं। न्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा। अब आप यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा आपको सी ड्राइव कितने जीबी का रखना है। जैसे मेरे केस में यहाँ पे आपको दिख रहा है टू टू थ्री जीबी का हार्ड डिस्क है, वैसे ढाई सौ जीबी है, लेकिन यहाँ पे आपको टू टू थ्री ही दिखेगा। तो इसके हिसाब से मैं यहाँ पे डेढ़ सौ जीबी का सी ड्राइव बना लूंगा। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, डेढ़ सौ टाइप कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको थ्री जीरो लगा देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ओके कर देना है। अब जो बच गया इसको मैं डी ड्राइव बना देता हूँ, यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। यदि आपका ज़्यादा ग्राफिक्स का काम है, ज़्यादा चीज़ का काम है, तो आप ढाई सौ जी बी को सी ड्राइव ही बना सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से आपका काम क्या है उसके हिसाब से साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। पार्टीशन क्रिएट करने के बाद आपको क्या करना है, ये सी हो गया, यहाँ पे आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा जी बी है, ऊपर वाले एम बी है, तो इसके अंदर इंस्टॉल नहीं हो सकता, इसके अंदर भी नहीं हो सकता, इसके अंदर इंस्टॉल होगा, यही सी ड्राइव बनेगा। इसीलिए आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बस आपको वेट करना है, बाकी प्रोसेस ऑटोमेटिक होगा। जहाँ पे जो कुछ चेंजेस करना होगा, कुछ क्लिक करना होगा, वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा। यह वीडियो बिना स्किप का मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसीलिए मैं कोई भी पार्ट स्किप नहीं करूंगा। सारा फिनिश होने के बाद इस तरह से रीस्टार्ट के लिए आ जाएगा। यदि आप रीस्टार्ट मैनुअल नहीं करेंगे तो 10 सेकेंड के बाद ऑटोमेटिक ये रीस्टार्ट हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, फिर से बूट मेनू में जाके यहाँ पे हार्ड डिस्क से बूट कर देना है। यदि आपका first boot hard disk selected नहीं होगा तो आपको क्या करना है, बूट मेनू में आना है। बूट मेनू में आने के बाद आपको मैनुअल से यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क से बूट करा देना है। इसके बाद फिर से ये रीस्टार्ट होगा तो आपको क्या करना है, फिर से बूट मेनू में आना है। बूट मेनू में आने के बाद यहाँ पे आपको हार्ड डिस्क से बूट कर देना है। यदि आपके केस में first boot hard disk selected होगा तो ये आपको करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक वो हार्ड डिस्क से बूट हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे जस्ट ए मोमेंट लिखा हुआ आ गया, यानी यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। मैं सारा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, कोई भी प्रोसेस स्किप नहीं करूंगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं यही विंडो 11 का लोगो था, यही एनिमेटेड पार्ट था।
इस तरह से ये आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको कीबोर्ड का लेआउट सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं इंग्लिश इंडिया सेलेक्ट करूँगा। यदि आप कोई और सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको फिर से इस तरह से विंडो आ जाएगा। दूसरा कीबोर्ड का लेआउट आप सेट करना चाहते हैं तो ऐड लेआउट क्लिक करके सेट कर सकते हैं। यदि आप सेट नहीं करना चाहते तो आपको क्या करना है, स्किप पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, तो आपको क्या करना है, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि वर्क के लिए कर रहे हैं, स्कूल के लिए कर रहे हैं तो ये सेलेक्ट कर सकते हैं, पर्सनल यूज के लिए कर रहे हैं तो ये सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपका माइक्रोसॉफ्ट पे अकाउंट बना हुआ है उससे आप लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उस अकाउंट का आईडी डाल के यहाँ से नेक्स्ट करके पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपका अकाउंट नहीं बना हुआ है, आप ऑफलाइन में करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, साइन इन ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिख जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑफलाइन अकाउंट दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। अब आप अपने पीसी का जो भी नाम रखना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे वो नाम रख लीजिएगा जो आप रखना चाहते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो आ जाएगा। यदि आप पासवर्ड रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप पासवर्ड भी रख सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा। यहाँ पे मैं बोलूँगा इसको भी आप ऑफ कर दीजिएगा, इसको भी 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 आप ऑफ कर सकते हैं, इसको भी ऑफ कर सकते हैं। वैसे आप ऑन भी रख सकते हैं, लेकिन यदि आप इसको ऑफ कर देंगे वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये विंडो आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से हाई लिखा हुआ आ जाएगा। आप देख रहे हैं। इसके बाद ये मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे भी आपको कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से आ जाएगा। आप देख रहे हैं ये विंडो 11 का ही है। यहाँ पे बस आपको वेट करना है।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो गया। आप देख रहे हैं डेस्कटॉप आ चुका है। यही डिफॉल्ट विंडो 11 का डेस्कटॉप का बैकग्राउंड है। आप देख रहे हैं ये इंस्टॉल हो चुका है। चलिए मैं आपको इसका सेटिंग भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप क्लिक करके सेटिंग में आ सकते हैं। यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा। इस तरह से सेटिंग विंडो ओपन होगा। इसके अंदर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से दिख जाएगा। ये विंडो टेन को ही मॉडिफाई करके विंडो इलेवन बना दिया है। यहाँ पे आप मैक्सिमाइज करने के लिए जाएंगे तो जैसे माउस का कर्सर आप यहाँ पे रखेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। आपको मैक्सिमाइज कहाँ पे करना है, कॉर्नर में करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। फिर से आप माउस का कर्सर लेके जाएंगे तो यहाँ पे करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। तो ये एक नया फीचर है, तो ये अच्छा लगा, ये ठीक है। चलिए अभी हम इसको यहाँ से क्लोज करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे बीच सेंटर में दिख जाएगा स्टार्ट बटन सारा कुछ। पहले विंडो टेन में क्या था, कॉर्नर में यहाँ पे आता था लेफ्ट साइड में, अब आपको बीच सेंटर में मिलेगा। यहाँ से क्लिक करके start menu ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा एप्लीकेशन दिख जाएगा। यहाँ से आपको प्रोफाइल नेम दिख जाएगा। शटडाउन करना होगा तो यहाँ से आप शटडाउन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं, जो भी आपको सर्च करना है यहाँ से आप सर्च करके ओपन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आता है ये टास्क व्यू दिख जाएगा। ये विंडो टेन में भी था लेकिन वो अंदर जाके था, यहाँ पे अभी फ्रंट में दे दिया है। तो यहाँ पे आप टास्क व्यू दे सकते हैं। नया चाहिए तो यहाँ से न्यू क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आपको विजेट मिल जाएगा। यहाँ से आप फोल्डर ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप माइक्रोसॉफ्ट एजेज ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर ओपन कर सकते हैं। आप देख रहे हैं इस तरह से ओपन कर लीजिएगा। चलिए अभी हम यहाँ पे इसको कंप्लीट कर देते हैं तो ये ब्राउजर भी काम करने लग जाएगा। कंटिन्यू विदाउट साइन इन कर दीजिएगा और अब आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं। चलिए अभी हम इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं। इसके बाद अब हम फोल्डर ओपन करके देखते हैं कैसा दिखता है। यहाँ पे आप फोल्डर ओपन करेंगे तो इस तरह से दिखेगा, ऐसा लुक है। इसके अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे भी कुछ टेक्स्ट चेंजेस किया है, मॉडिफाई किया है, लुक चेंज हुआ है। एस्केप की दबा के बैक आने से यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आइकन भी चेंजेस किया है। तो इसके अंदर बहुत सारा फीचर है जो अभी आपको मैं बाद में बताऊंगा। चलिए आपको इसका कॉन्फ़िग फाइल भी दिखा देता हूँ। ये विंडो 11 ही है या दूसरा है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे this PC दिख रहा है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी में क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से देख सकते हैं अबाउट अस। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो 11 प्रो। इसका बिल्ड वर्जन भी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं ये विंडो 11 प्रो ही है, कोई और नहीं है। तो ये आपको Windows 11 install करके दिखाया कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको इंस्टॉल करते हैं। इस तरह से आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.